नमस्कार and welcome you all at Indo Pathshala. आज का टॉपिक है हमारे पास gold hallmarking rules, जो कि अभी आपके 2023 में ही अमेंड किए गए हैं, जिसमें एक मैंडेटरी प्रोविज़न को इम्प्लीमेंट कर दिया गया है, एग्जीक्यूट कर दिया गया है। चलिए बताता हूँ मैं आपको क्या है पूरी जानकारी। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हमें ये जानने की ज़रूरत है कि जो न्यूज़ है, न्यूज़ में चल क्या रहा है। असल में जो न्यूज़ है वो ये है कि 2021 में HUID एक पासवर्ड था, एक तरह का पासवर्ड या फिर आईडी जो कि 6 डिजिट नंबर था, इसको BIS ने लॉन्च कर दिया था और उसकी मैंडेटरी अभी तक नहीं हुई थी। तो 2023 में आकर के अभी आपका 31 मार्च 2023 को उसको मैंडेट कर दिया गया है, जिसके बाद ही आपका BIS again news में आ गया है। अभी पूरी होल वीडियो में आपको समझ में आ जाएगा पूरा प्रोसेस क्या है। ठीक है, ये था आपका न्यूज़ में क्यों है। The sale of hallmarked gold jewellery of gold artefact without a 6 digit alpha numeric hallmark unique identification number, यानी कि आपका HUID। जितने भी जो SSC वाले एग्ज़ाम देने वाले बच्चे हैं वो इसकी फुल फॉर्म भी याद रखेंगे। Hallmark unique identification number HUID is prohibited by the Bureau of Indian Standards BIS after March 31, 2023। यानी कि आपका कोई भी आर्टिकल बिना HUID जो 6 डिजिट नंबर है उसके बिकने के लिए अब वो प्रोहिबिटेड हो गया है। ठीक है, this action aims to safeguard consumers, मतलब कि आपके कंज्यूमर्स को सेफ गार्ड करने के लिए ही इसको लागू कर दिया गया है। ठीक है, ये था आपका न्यूज़ में क्यों है आपका B S I A, B I S का आपका HUID number. ठीक है, अब देखते हैं आपका अगला कि Hallmark लोगो क्या होता है। सबसे पहली बात जानने वाली है Gold hallmarking is ये प्योरिटी सर्टिफिकेशन है प्रीशियस मेटल का। इसके साथ ही ये लागू कर दिया गया था आपका 16 जून 2021 से। और आपको प्रायर नॉलेज ये रखनी है कि HUID जो कि 6 डिजिट नंबर है, इसके जो लागू होने से पहले आपकी जो गोल्ड थी, आपकी jewellery था, उस पर आपको 4 मार्क्स देखने के लिए मिलते थे। 4 मार्क्स थे, वो कौन कौन से थे? पहले आपको नज़र आता था आपकी गोल्ड आर्टिकल पर BIS का लोगो, इसके साथ ही purity of the articles as well as the जो jewellery है उसका लोगो, जो ज्वेलर है उसका लोगो, कनिष्क वनिष्क जो आते हैं ये सारे उनके अपने लोगो, अपने ब्रांड के लोगो कह सकते हैं उसको। इसके साथ ही Hallmarking सेंटर का नाम भी उसमें मेंशन होता था। तो प्रायर यानी कि पहले HUID की जो भी आपका 2023 में अमेंड हुआ है, इसके पहले आपके आर्टिकल पर 4 चीज़ें मेंशन होती थी। ठीक है, जुलाई 1 2021 को 6 डिजिट का HUID number को इंट्रोड्यूस कर दिया गया। ठीक है, फिलहाल यहाँ तक देखो। अब यहाँ पे देखो, इसको जब लॉन्च किया गया तब Hallmark का जो आपका आर्टिकल था उस पर कंसिस्ट हुए 3 मार्क, पहले थे 4, बाद में हो गए 3। तो 3 मार्क्स में क्या क्या था आपका? पहले था BIS का लोगो, फिर प्योरिटी ऑफ द आर्टिकल, इसके साथ ही एक 6 digit alpha numeric HUID code.
याद रखने वाली बात यह है कि ये दोनों ही अभी तक यूज़ में थे, तो इसको चेंज करने की ज़रूरत पड़ी क्यों? क्योंकि जो पब्लिक थी उसने काफ़ी डिमांड की कि हम कंफ्यूज हैं कि सही गोल्ड मार्क कौन सा है और गलत कौन सा है, जबकि दोनों ही ठीक थे। और जो आपके मर्चेंट थे वो कहीं ना कहीं इस चीज़ में घपलाबाजी कर रहे थे कि जो प्योरिटी वाला स्टैंडर्ड है उसमें कुछ ना कुछ कंट्राडिक्शन था, तभी इसको चेंज करने की बात की गई है और उसको मैंडेटरी बना दिया गया है। ठीक है, यहीं पर ये बात मेंशन की गई है कि HUID was also permitted. इसके साथ ही आपके जो प्रायर जो आपका Hallmark था सिर्फ, जिसमें चार चीज़ें थी और बाद में तीन चीज़ें दोनों मेंशन की गई हैं, ये दोनों ही परमिट थे बेचने के लिए। ज्वेलर्स को आपका ये टाइम दिया गया था यहाँ पे एक साल और नौ महीने का कि आप लोग इनको चेंज करो या फिर इस्टेब्लिशमेंट करो अपनी तरफ से, पर उन्होंने ऐसा नहीं किया, तो अब सरकार ने अपनी तरफ से ये एक्शन ले लिया है। ये था ये आपकी Hallmark की पूरी जानकारी, आपको न्यूज़ में क्या चल रहा है ये मिल जाएगा यहाँ पर। बस आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे क्लेरिफिकेशन है, 2021 से पहले जो Hallmark चलता था आपका और 2023 से अब जो मैंडेट हो गया है। पहले थे आपके Hallmark जो आपका आइटम है उसमें चार चीज़ें, अभी आपको इमेज दिखाऊंगा समझ में आ जाएगा, इसमें चार चीज़ें थी, ठीक है, इसमें आपकी तीन चीज़ें हो गई हैं, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। सबसे पहले ये देखिए जो बिफोर वाली कंडीशन थी आपके HUID code को इम्प्लीमेंट करने से पहले, उसको एग्जिट करने एग्जीक्यूट करने से पहले वाली चीज़, उसमें आपको सबसे पहले नज़र आता था BIS का लोगो, ये वाला लोगो नज़र आता था, ठीक है। इसके साथ ही सेकंड नंबर पे लिखा होता था आपका, जैसे लिखा हुआ है 22 कैरेट, के है ये थाउजेंड को डिनोट करता है और ये इसकी आईडी है। तो ये दो मतलब ये जो गोल्ड है ये 22 कैरेट का है, प्योरिटी ऑफ गोल्ड के बारे में। इसके साथ ही फिर यहाँ पर आता था आपका Hallmarking सेंटर नाम या फिर उसका नंबर, ठीक है। ये आता था ज्वेलर का आइडेंटिफिकेशन नंबर या फिर उसके ब्रांड का नाम आप कह सकते हैं। तो ये तीन कैटेगरी में होता है आपका, एक होता है फोर्टीन कैटे फोर्टीन कैरेट का, फिर एक है आपका ट्वेंटी टू कैरेट का, इसके साथ ही एक आता है एटीन कैरेट का। ये डिनोट क्या करते हैं, ये क्या आपको सिंबलाइज करते हैं। फोर्टीन कैरेट में आपका 85% का मतलब इसमें मतलब इसको गिन्नी भी बोला जाता है हिंदी में, आप लोग ज्वेलरी भाषा में समझेंगे तो ये सबसे ख़राब क्वालिटी होती है। इसके साथ ही आपका ट्वेंटी टू कैरेट है, इसका कोड होता है आपका नाइन वन सिक्स। यहाँ पे आपका एटीन कैरेट, इसमें यानी कि आप इसको समझिए कि ये इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट गोल्ड होता है और ट्वेंटी फाइव परसेंट दूसरे आइटम इसमें मिलाए जाते हैं, ठीक है। ये था आपका प्रायर कंडीशन। इसके बाद जो आपकी अभी की कंडीशन हो गई है उसमें जो आपको गोल्ड मिलेगा वो इन तीन लोगों के साथ मिलेगा, जिसमें पहले आपको मिलेगा BIS का मार्क, सेकंड नंबर पे वही आपकी प्योरिटी ऑफ गोल्ड मार्क, इसके साथ ही यहाँ पर आएगा आपका HUID code, ठीक है। इन तीनों को ही मैंडेट कर दिया गया है, ये तीन होंगे तभी आप अपने जाकर के गोल्ड को ख़रीदें। तो इस चीज़ को आपको याद रखना है, हॉलमार्क्स मेक्स इट गोल्ड, इसको अब जा कर के गोल्ड बनाया गया है। खैर अच्छी लाइन लिखी हुई है यहाँ पर।
तो अब पीछे वाले दो आर्टिकल हैं वो सेकेंडरी हो गए हैं। अगर आपको शुरुआत में ये तीन इसी सीरीज़ में मिलते हैं तो आपका गोल्ड असली है, ठीक है। ये सीरीज़ भी आगे पीछे नहीं होती है, इसको याद रखना है। सबसे पहले BIS का मार्क, प्योरिटी ऑफ गोल्ड, और फिर आएगा HUID code. अगर HUID code आपका पीछे है या फिर सेकंड कर देते हैं, इसके साथ ही अगर वो अपने ब्रांड को पहले कर देता है तो फिर वो गोल्ड नकली है, तो आपको इसको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए how to verify HUID code, आप इसको किस तरह से वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि consumer can verify and validate hallmark gold jewellery item without HUID number. तो वो किसको कर सकता है, by using verify HUID code, जो भी है उसको वेरीफाई कर सकता है, जो कि फीचर है एक BIS care app के थ्रू। आप उस पर अपना HUID code डालेंगे तो उसके बारे में पूरी जानकारी दे देगा। और इस ये अवेलेबल है आपका एंड्रॉयड पर भी और iOS पर भी, तो इन दोनों पर ये अवेलेबल हैं। ये चीज़ें आपकी इंपॉर्टेंट हैं। डिटेल इंक्लूड यहाँ पे आप देख सकते हैं, डिटेल मतलब डिटेल में आपको मिल जाएगा यहाँ पे कि आर्टिकल Hallmark क्या है, किसने किया है, who had article hallmark, hallmark किसने दिया था आपको, उसके साथ ही उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, उसकी प्योरिटी ऑफ आर्टिकल 22 कैरेट है, 14 कैरेट है, 18 कैरेट है, the type of article, the detail of hallmarking centre that tested and hallmark the article. कुल मिला के वही सारी बातें हैं। आपको jewellery के बारे में और ज्वेलर के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी जब आप इस कोड को केयर ऐप के थ्रू सर्च करेंगे या फिर चेक करेंगे। यहाँ तक कि आप कोई रेगुलर कस्टमर है वो भी इसको ऑथेंटिकेट कर सकता है by matching their, by matching the article type और उसकी प्योरिटी क्या है थ्रू द एंड्रॉयड और iOS on the care app. Okay, तो ये था आपका वेरीफाई करने का प्रोसेस। इसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं what happens if hallmark jewellery bought is found to be lesser purity than the marked on jewellery. अगर यहाँ पे बेईमानी का केस पकड़ा जाता है, लिखा कुछ है और पाया कुछ गया, तो फिर उसके अकॉर्डिंग BIS rules थे आपके 2018 में, इनको इसमें इम्प्लीमेंट किया गया था, जिसका सेक्शन 49 कहता है कि अगर hallmark jewellery purchase by a consumer later उसको डिटरमाइंड होता है कि ये लेस प्योरिटी के साथ है, तो ये इंडिकेट करता है jewellery buyer customer entitled a compensation. तो ये जो शब्द है आपको यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली बात है कि बोला कुछ दिया कुछ, और अगर कंज्यूमर ने इसको जांच करवा ली और वो पकड़ा गया तो उसको कंपनसेशन दिया जाएगा through the section 49 in the rule of BIS 2018। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि कंपनसेशन का प्रावधान इसमें है, प्रोविज़न है कि कंपनसेशन दिया जाएगा। मैं इसको इतना ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहा हूँ क्योंकि ऐसी चीज़ें क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं आपके PCS लेवल के एग्जाम्स में, और साथ ही आपको सेक्शन 49 याद रखना है साथ PCS और आपके SSC लेवल दोनों एग्जाम के थ्रू। और ये रूल लॉन्च हुए थे 2018 में, ये ज़रूरी है आपका ये SSC वाले एग्जाम के लिए। तो रूल कब आए थे? 2018 में आए थे। एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकता है घुमाने के लिए, तो आपको याद रखना है। और वो दिया कितना जाएगा ये भी याद रखिए, 2 टाइम्स जितना उसने आर्टिकल सोल्ड करने के टाइम पर अपना टेस्टिंग फ़ीस दी थी उसका टू टाइम्स दिया जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये था आपका चीज़ें क्या हैं। बी आई एस के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। बी आई एस ये इंडियन स्टैंडर्ड है, इसके साथ ही national standard body of India established under B I S act 2016 में इसको uh, बनाया गया था। जो इसके प्रेसिडेंट होते हैं वो होते हैं ministry of consumer affair food and public distribution के जो मिनिस्टर होते हैं वही हैं। फिलहाल जो है वो हैं पीयूष गोयल, तो उसको याद रखना है। डायरेक्टर जनरल होते हैं इसमें, ये हैं आपके डायरेक्टर जनरल प्रमोद कुमार तिवारी। और ये हैं, और जो याद रखना ये फैक्ट कि इंडिया की गोल्ड डिमांड जो है ये सेकंड है चाइना के बाद, ठीक है। तो भारत में गोल्ड की डिमांड दुनिया में दूसरे नंबर पर है चाइना के बाद, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। यहाँ पे होता है इस वीडियो का एंड। होप सो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगेगा तो बताना। अब नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ की चाहते हैं, will work on it. Okay, thank you.